पीसीएस करंट न्यूज में अभी की खबर है, आईटीबीपी के नए महानिदेशक अनीश दयाल सिंह। हाल ही में आईपीएस अनीश दयाल सिंह को भारत तिब्बत सीमा पुलिस यानी आईटीबीपी का महानिदेशक नियुक्त किया गया। डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन ने आईटीबीपी मुख्यालय में औपचारिक रूप से अनीश दयाल सिंह को प्रथागत बैटन सौंपा। ये मणिपुर कैडर के 1988 बैच के भारतीय सेवा पुलिस अधिकारी हैं। ये भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस बल के बत्तीसवें प्रमुख हैं। इससे पहले वे इंटेलिजेंस ब्यूरो में एक विशेष निदेशक के रूप में कार्यरत थे। इनकी नियुक्ति का आदेश 1 अक्टूबर को प्रधानमंत्री की अध्यक्षता वाली कैबिनेट नियुक्ति समिति ने जारी किया था। इसी आदेश के तहत डॉक्टर सुजॉय लाल थाउसेन को सीआरपीएफ का नया महानिदेशक नियुक्त किया गया। इससे पहले वे आईटीबीपी के अतिरिक्त प्रभार और एसएसबी के महानिदेशक के रूप में कार्य कर चुके हैं। अब बात करें आईटीबीपी की तो इसका पूरा नाम है इंडो तिब्बतन बॉर्डर पुलिस और इसकी स्थापना 24 अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ को की गई थी और इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आता है। इसका उद्देश्य है तीन हजार चार सौ अट्ठासी किलोमीटर लंबी वास्तविक नियंत्रण रेखा यानी भारत चीन सीमाओं की रक्षा करना और छत्तीसगढ़ राज्य में वामपंथी उग्रवाद के खिलाफ आंतरिक सुरक्षा कर्तव्यों का संचालन करना। ये देश का एक।